Most welcome dear student. Dear student देखिएगा हमारे सामने मोस्ट इंपॉर्टेंट integration question है। क्वेश्चन क्या है आप देख रहे हो, evaluation of integration of log tan theta plus cot theta into d theta running from lower limit 0 to upper limit pi by 2। ये क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, सभी के एग्जाम में पूछे जाते हैं ये क्वेश्चन और आपके भी एग्जाम में आएंगे, इसीलिए हम इस क्वेश्चन को बहुत ही अच्छे से सीखेंगे, एक एक स्टेप पे डिस्कस करते हुए आगे बढ़ेंगे, कोई भी स्टेप पे आपको डाउट नहीं होने देंगे, बहुत अच्छे से हम आपको सिखाएंगे, ठीक है। तो वीडियो पे एंड तक बने रहें। तो आइए ज़्यादा बातें ना करेंगे। सबसे पहले ऐसे वाले integration को उस क्वेश्चन को क्या करते हैं, आई से यहाँ पे मान लेंगे। आप लिखिएगा लेट या माना आई इक्वल टू ठीक इतना। देखिएगा कितना इजी क्वेश्चन आपको लगने लगेंगे, बहुत ही इजी है। integration है तो integration लिखिए, ठीक है। लोअर लिमिट क्या है 0, अपर लिमिट क्या है pi by 2। यहाँ तक कोई डाउट है क्या? नहीं ना, देखिएगा। और हाँ, हमारे साथ नोटबुक आप लेके बैठे तो और बेटर होंगे, ठीक है, उसमें नोट करते जाइए। फिर क्या है, लॉग है तो लॉग लिख दीजिए। ऐसा क्यों करेंगे? क्योंकि हमारा टारगेट है, मतलब हम सबसे पहले किस पर फोकस करेंगे, सबसे पहले इस पर हम काम करेंगे कि tan theta plus cot theta जो कि त्रिकोणमितीय है, इसको हम सॉल्व करेंगे सबसे पहले। तो त्रिकोणमिति में आप क्या करते हैं, जब भी देखते हैं टेन थीटा और कॉट थीटा रहे तो आप क्या करते हैं, उसको सबसे पहले उसी को हल करते हैं, मतलब उसी को सॉल्व करते हैं। तो कीजिए, तो टेन थीटा को आप क्या लिखते हैं, आप लिखते हैं sine theta divided by cos theta, ठीक है ना, किसी को डाउट नहीं होनी चाहिए। इसके बाद फिर प्लस है तो प्लस दीजिए। और हाँ, एग्जाम में कोई ज़रूरी नहीं है कि यहाँ पे थीटा और यहाँ पे थीटा रहेंगे, मतलब यहाँ पे एक्स भी रह सकते हैं, यहाँ भी एक्स, यहाँ भी एक्स, या यहाँ तो अल्फा गामा बीटा लाइक कुछ भी यहाँ पे रह सकते हैं एंगल में, ठीक है ना। तो देखिए कितना अच्छे से आपको हम सिखाएंगे, वीडियो पर एंड तक बने रहिएगा। अब कॉट थीटा इक्वल टू आप क्या जानते हैं आप खुद कि cos theta divided by sine theta, किसी को डाउट है क्या? नहीं ना। चलिए इंटू डी थीटा, यहाँ तक डाउट है क्या? नहीं ना। अब क्या करते हैं, अब इसका एलसीएम लेते हैं, मतलब भिन्न के जोड़ बनाते हैं, जिसको आप कहते हैं सिंप्लीफिकेशन। तो वही कीजिए, सिंप्लीफाई कीजिए इसको, ठीक है ना। तो देखिए integration है तो integration लिखिए और lower limit 0 to upper limit pi by 2, log है तो लॉग लिख दिया। अभी इसको कुछ नहीं करना, अभी जैसे कि तैसे यहाँ पे, ठीक। अब इसको करना है जो भी करना है, तो आप जानते हैं खुद क्या करना इसको, इसको ऐसे लेके sine theta into cos theta और अपर में क्या हो जाएगा, अपर में हमारा हो जाएगा sine square theta plus cos square theta, जो कि आप जानते हैं, इसके लिए इस पर हम उतना डिस्कस नहीं करेंगे, ये आप खुद जानते हैं, ठीक है ना। इसके बाद आप ये भी जानते हैं, आप ये भी जानते हैं, इसको ऐसे लिखिए और यहाँ पे लॉग, और आप ये जानते हैं कि sine square theta plus cos square theta क्या होते हैं, वन होते हैं, आप खुद जानते हैं, तो वन लिखिए डिवाइडेड बाय और यहाँ पे sine theta into cos theta, आज अच्छे से सीख के ही जाना है, और इंटू डी थीटा। बताओ यहाँ तक डाउट है क्या किसी को? नहीं ना, यहाँ तक किसी को कोई दिक्कत नहीं आनी चाहिए। अब नेक्स्ट स्टेप, अब यहाँ से जो है ना हम दो तरीके से, दो मेथड से आगे बढ़ सकते हैं, ठीक है। तो पहला मेथड क्या है, देखिए यहाँ पे आप खुद जानते हैं कि वन बाई सपोज, सपोज एक पल के लिए मान लिया कि वन बाई हमने यहाँ पे एम मान लिया, आप एक्स वाई जेड कुछ भी मान सकते हो, ठीक है। तो वन बाई एम को आप क्या लिख सकते, ऐसे हम लिख सकते हैं m to the power minus one, यानी एम इनवर्स लिख सकते हैं, या आप ऐसे कहो कि या वन बाई एक्स आपको जहां भी दिखे तो आप ऐसे नहीं लिख सकते हैं वन बाई एक्स को x to the power minus one या एक्स इनवर्स, ठीक है, एक्स इनवर्स लिख सकते हैं। तो उसी तरह यहाँ पे करना है, इसको जो है ना, इसको हम sine theta into cos theta inverse लिख देंगे ऐसे, sine theta into cos theta ऐसे, और इनवर्स कर लेंगे, ठीक है, मतलब नीचे वाले को ऊपर ले गए तो इनवर्स और इंटू ये डी थीटा यहाँ पे लिखेंगे इंटू डी थीटा। तो यहाँ तक आपको कोई डाउट नहीं होने चाहिए, ठीक है। ये रहा हमारा फर्स्ट तरीके आगे बढ़ने का। अब दूसरा तरीका क्या है यहाँ से आगे बढ़ने का, लुक here dear student, हम आपको ये कहना चाह रहे हैं कि यहाँ से, यहाँ से हम दो तरीके से आगे बढ़ सकते हैं। कैसे? तो एक पहला तरीका हमने बताया आपको ये वाला कि इसको ऊपर कर लेंगे तो इन्वर्स हो जाएंगे, ठीक है, और इस इन्वर्स को आगे कर लेंगे। कैसे तो देखिएगा, लेकिन पहले हम दूसरा तरीका आपको बताते हैं। देखिए आगे बढ़ने का, यहाँ से दो तरीके से हम आगे बढ़ सकते हैं। अब दूसरा तरीका क्या है कि लॉग, जैसा कि यहाँ पे लॉग है तो लॉग एम बाई एन, तो एम हमारा एक पल के लिए हम वन को एम मान लेंगे और एन हम इसको मान लेंगे, ठीक है। तो सूत्र होते हैं कि log m minus log n, ठीक है, यहाँ से log m minus log n, तो log m minus log n सूत्र होते हैं। इस फॉर्मूले पे यहाँ पे यहाँ पे पुट कीजिए, यही है ना हमारे, इसको हमने यहाँ पे नोट कर लिया। तो log m होते हैं तो log वन होंगे, तो log one minus log sine theta into cos theta, जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हो, ठीक है। अब log वन का वैल्यू आपको मालूम है क्या होते हैं, जीरो होते हैं, फिर माइनस है तो माइनस, अब इसको यहाँ पे नोट करेंगे तो यहाँ पे जीरो कैंसिल तो माइनस और log sine theta into cos theta यहाँ तक पहुँच गए हैं, ठीक है। ये सेकेंड मेथड से यहाँ से। अब फर्स्ट मेथड में आप हम क्या किया, आपको जो ठीक लगे आप कीजिएगा, ठीक है। तो मेरे ख्याल से आप फर्स्ट मेथड ही करें तो बेटर है, इसमें भी रिजल्ट आ जाते हैं, ठीक है। तो चूंकि हम जानते हैं यहाँ पे एक फार्मूला ये लगाएंगे इसमें कि log m और इस पर पावर n रहे तो इसको हम लिख सकते हैं n इंटू log m, ठीक है, इसको हम ये लिख सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे m हमारा sine theta into cos theta है और n जो है ये माइनस वन है। तो यहाँ पे क्या होंगे, अब यहाँ पे अब हो जाएंगे integration zero to pi by two और ये माइनस आगे आएंगे किसके, लॉग के आगे, जैसा कि यहाँ पे n जो है ये यहाँ पे आगे है, लॉग के आगे n आए तो यहाँ पे क्या आएंगे माइनस वन और फिर इंटू लॉग और यहाँ पे sine theta into cos theta ऐसे फिर इंटू डी थीटा। तो यहाँ तक आप नोट कीजिए। तो यहाँ से हमने फर्स्ट मेथड से यहाँ तक पहुँच गए फर्स्ट तरीके से, और दूसरी तरीका से हम भी यहाँ, यहाँ तक पहुँच गए दूसरी तरीका से, ठीक है। देखिए दूसरी तरीका ये रहा हमारे पास, यहाँ तक पहुँच गए minus log minus log sine theta into cos theta. तो यहाँ भी वही हुआ ना कि माइनस वन हम मिटा देते हैं, वन तो छिपे रहते हैं, तो यहाँ पे हम माइनस कर लेते हैं minus log sine theta into cos theta into d theta, ठीक है। तो यहाँ तक आप नोट कीजिए। चलिए भाई देखिए यहाँ पे यहाँ तक आप नोट कर चुके हैं, ठीक है, यहाँ तक आप नोट कर चुके हैं। अब क्या करना कि इस माइनस को इंटीग्रेशन के बाहर कर लेंगे, तो I इक्वल टू क्या होंगे, I इक्वल टू माइनस और integration of lower limit zero to upper limit pi by two ऐसे, ठीक है। इस माइनस को हम बाहर कर लिया, बाकी सबको नोट कर दिया, तो यहाँ तक किसी को डाउट नहीं होनी चाहिए। अब चलिए देखिए अब नेक्स्ट स्टेप क्या है कि आप जानते हैं, आप खुद जानते हैं लॉगरिथमिक प्रॉपर्टी यानी लॉग का फॉर्मूला जानते हैं कि log m इंटू एन रहे तो यहाँ पे इक्वल टू होते हैं log m plus log n होते हैं। तो ये साइन थीटा को हम m मान लेते हैं और n को हम कॉस थीटा को n मान लेते हैं। तो आप बताइए हमें अब क्या यहाँ पे लिखेंगे कि log sine theta into cos theta, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो जाएंगे लॉग, जैसा कि log m है तो log m, तो log sin थीटा है तो log sin थीटा, फिर प्लस फिर log n मतलब cos थीटा, तो यहाँ पे cos थीटा। तो आपको कोई दिक्कत है क्या यहाँ तक? मेरे ख्याल से यहाँ तक किसी को दिक्कत नहीं आनी चाहिए, कोई डाउट नहीं होनी चाहिए, यहाँ तक किसी को प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए मेरे ख्याल से, ठीक है। तो इसको यहाँ पे नोट करेंगे।
चलिए अब देखिए हमने नोट कर लिया है log m into n को जैसा हम लिखे हैं कि log n plus log n, तो इसी तरह हम इसको लिखें कि log sin थीटा फिर प्लस log cos थीटा और इंटू इंटू डी थीटा। तो यहाँ तक आपको कोई डाउट नहीं होनी चाहिए, ठीक है। अब नेक्स्ट स्टेप देखिएगा, हम क्या करेंगे नेक्स्ट स्टेप, इस माइनस इंटीग्रेशन के साथ इंटीग्रेशन के सहित और इस माइनस को भी इसमें मल्टीप्लाई कर लेंगे। मतलब ये जो ब्रैकेट आप देख रहे हैं बिग ब्रैकेट या पैरेंथेसिस जो भी हो, तो इसको क्या करेंगे, ओपन करेंगे। तो ऐसे अब लिखेंगे आई इक्वल टू माइनस और integration of lower limit zero to upper limit pi by two. चलिए देखिए I equal to minus integration lower limit zero to pi by two, जैसा कि यहाँ पे आप देख रहे हैं, फिर लॉग साइन थीटा, फिर लॉग साइन थीटा और इंटू डी थीटा, इससे भी मल्टीप्लाई करना है ना, तो इंटू डी थीटा, ठीक है। फिर ये प्लस है और ये माइनस है, तो माइनस इंटू प्लस क्या होंगे, माइनस हो जाएंगे। फिर इंटीग्रेशन और lower limit zero to upper limit pi by two और यहाँ पे log cos theta into d theta. यहाँ तक किसी को डाउट नहीं होनी चाहिए। चलिए देखिए यहाँ पे अब नेक्स्ट स्टेप, अब हमारा मिशन रहा ये, ठीक है, इसको सॉल्व करना, ठीक ना। तो आप जानते हैं, आप क्या जानते हैं, तो ये तो यहाँ तक आपको समझ आ गया, यहाँ तक, ठीक है। और इसके बाद हमने आपको बताया कि ये कैसे मल्टीप्लाई किए, तो यहाँ तक आपको समझ आ गया। अब नेक्स्ट स्टेप, तो आगे अब क्या करना, ये देखिए आप जानते हैं, इस पर हम एक वीडियो बनाए हैं, बहुत अच्छे से वीडियो बनाए हैं, ठीक है, थोड़ा लॉन्ग वीडियो है और बहुत ही अच्छे से वीडियो बनाए, आपको हम तीन चार बार समझाए हैं, ठीक है। तो अगर आप ये वीडियो देख लेते हो तो आप अच्छे से सीख जाओगे, अगर आप नहीं जानते हैं तो ये वीडियो जरूर देखेंगे, ठीक है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएंगे। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है log sin theta d theta और यहाँ पे log cos theta d theta और equal to minus pi by two log two. तो ये तीनों आपस में एक दूसरे के इक्वल होते हैं। तो यहाँ पर इन दोनों में से किसी एक को यहाँ पे रख सकते हैं, ठीक है। या तो हम इसको कॉस कर लेंगे या तो इसको साइन कर लेंगे, तो इक्वल हो जाएंगे। या एक ये तरीका हुआ, या दूसरा तरीका क्या है कि आप यहाँ पे किसी एक में, किसी एक में, ठीक है, किसी एक में ये प्रॉपर्टी लगाएंगे। प्रॉपर्टी का नाम है पी फोर, ठीक है। इस पर स्पेशल वीडियो ही बनाए हैं। जीरो से पाई बाय ए ले लेते हैं, चलो जीरो से ए और f of x d x equal to zero to a और यहाँ पे एफ फंक्शन, एफ फंक्शन है, फिर a minus x d x, ठीक है। तो यही ए यहाँ आया, तो ये प्रॉपर्टी हम यहाँ पे लगाएंगे। तो चलिए लगाइए। तो चलिए देखिए यहाँ पे हमने इसको जो है ना सेम टू सेम नोट कर लिया और इसमें हम प्रॉपर्टी लगाएंगे। आप चाहो तो इसमें भी लगा सकते हो, ठीक है।
किसी एक ही में आपको प्रॉपर्टी लगाना, तो माइनस है तो माइनस इंटीग्रेशन, फिर lower limit 0 to pi by 2। और हाँ, कोई भी dear student को या किसी भी स्टूडेंट को अगर आपको नहीं समझ आया है यहाँ तक में, यहाँ तक जैसे हमने सॉल्व कर दिया क्वेश्चन यहाँ तक, तो यहाँ तक में कोई भी स्टेप में दिक्कत हो या अभी तक आपको कुछ समझ नहीं आ रहा है तो कोई बात नहीं, हम आपको लास्ट में एक बार फिर से समझाएंगे, ठीक है, बिल्कुल स्टार्टिंग से, तो बने रहें वीडियो पे, ठीक है। देखिए किसी को दिक्कत नहीं होने देंगे। हाँ, तो यहाँ पे क्या है, लॉग है तो लॉग, ये तो आप जानते हैं, तो कॉस है तो कॉस। अब यहाँ पे क्या करना, pi by two minus theta कर लेंगे, ठीक है, pi by two, यही pi by two यहाँ आया, फिर ये माइनस थीटा कर लिया, ठीक, जो भी वेरिएबल है, जो एंगल है, ये और ये फंक्शन में आ गया, ठीक, और ये d theta into d theta लिख लिया, डी थीटा। अब क्या करना, अब कुछ नहीं करना, देखिए माइनस और यहाँ पे इसको सेम टू सेम नोट कीजिए, ये सब में तो आप जानते हैं, ऐसे फिर माइनस और ऐसे, ये भी आप जानते हैं, लॉग कॉस है तो लॉग कॉस तक लिख दिया, अब उस सॉरी कॉस नहीं लिखना, देखिए लॉग है तो लॉग लिख दिया और यहाँ पे इंटू है, ठीक है, क्योंकि लॉग का ये एंगल है, तो कॉस थीटा, कॉस 90 डिग्री माइनस थीटा क्या होता है, साइन थीटा होता है, मतलब कॉस 90 डिग्री पाई बाई टू मतलब 90 degree, cos 90 degree minus theta आप जानते हैं टेंथ क्लास में क्या होता है, साइन थीटा, तो यहाँ पे साइन, यहाँ पे साइन होगा, ठीक है, sine theta into d theta. तो अब आप देखिएगा कि ये और ये सेम टू सेम है, ये हमारा साइन है, ये और ये सेम टू सेम है, और यहाँ भी माइनस यहाँ भी माइनस, तो ऐड हो जाएंगे, प्लस आते हैं तो कैंसिल होकर जीरो हो जाते हैं, बट दोनों में माइनस है, तो माइनस टू और यहाँ पे जीरो से pi by two और यहाँ पे log sine theta G d theta. बहुत ही छोटा क्वेश्चन है, बहुत ही इजी क्वेश्चन है, लेकिन हम जानबूझ के जो है ना लंबी कर दिए ताकि आपको अच्छे से समझ आए। चाहे तो इसको दो मिनट में भी सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है ना। और आप अगर आप सीख जाइएगा, अगर आप सीख गए हैं तो आप मात्र खुद से दो सेकेंड में सॉल्व कीजिएगा, बहुत ही इजी क्वेश्चन है। अब देखिएगा माइनस है तो माइनस, सॉरी माइनस है तो माइनस, टू है तो टू, और इसकी वैल्यू आप जानते हैं, हमने बताया आपको, इसकी वैल्यू आप जानते हैं, हमने बताया आपको, देखिए यहाँ पे, यहाँ बताएं, ठीक, यहाँ इसी की वैल्यू है ना, क्या है, माइनस पाई बाई टू और लॉग टू है, minus pi by two log two, तो यहाँ पे रखेंगे कि माइनस पाई बाई टू और यहाँ पे लॉग टू, इसको ऐसे कर लेंगे क्योंकि यहाँ पे मल्टीप्लाई में है, ये मल्टीप्लाई में, तो इसको जब हम सॉल्व करेंगे तो ये टू और टू कैंसिल हो जाएंगे और ये माइनस ये माइनस क्या देंगे, प्लस दे जाएंगे। तो यहाँ पे फाइनल आंसर क्या होगा, अब यहाँ पे हो जाएंगे पाई इंटू लॉग टू, ठीक है, यही हमारा आंसर होगा। I इक्वल टू आप कह सकते हो कि पाई इंटू लॉग टू, यही हमारा आंसर हो गया, ठीक। और आई का वैल्यू वही क्वेश्चन है, आई का मान वही क्वेश्चन है, तो यही हमारा फाइनल आंसर हो गया। अब आइए हम स्टार्टिंग से अच्छे से समझ लेते हैं, बहुत ही अच्छे से समझ लेते हैं।
चलिए लुक हेयर, हमारे सामने यही क्वेश्चन थे ना, यही हमारे सामने गिवन क्वेश्चन थे। तो सबसे पहले हमें क्या किया, इसको सॉल्व किया। आप त्रिकोणमिति सॉल्व करने जानते हो अच्छे से, तो टेन थीटा जहाँ रहे तो वहाँ पे sine theta divided by cos theta लिखते हैं, और प्लस तो प्लस कॉस थीटा को हम cos theta by sine theta. यहाँ तक किसी को डाउट नहीं होनी चाहिए मेरे ख्याल से। अब नेक्स्ट क्या किया कि इसका भिन्न का जोड़ बनाए, जो आप जानते हैं, तो यहाँ तक किसी को डाउट नहीं होना चाहिए। और इसका वैल्यू आप जानते हैं क्या होता है, one, sine square theta plus cos square theta मतलब वन, और बाकी सब तो सेम टू सेम लिख दिया, तो यहाँ तक किसी को डाउट नहीं होना चाहिए। और इसके बाद हमने क्या किया, ये फार्मूला लगाए कि यहाँ पे one by one by x रहे तो इसको ऊपर हम ले जाएंगे तो एक्स इन्वर्स लिख सकते हैं। ये हम सूत्र लगा के यहाँ तक इसको पहुँच गए, यहाँ तक, ठीक है, यहाँ तक हम पहुँच गए। इसके बाद क्या किया, इस माइनस वन को आगे कर लिया, मतलब यहाँ पे माइनस कर लिया, ये सूत्र लगा के, ये फार्मूला लगा के लॉग एम और टू डी पावर एन। तो यहाँ पे एम जो है वो sine theta into cos theta m का काम कर रहे हैं, और ये माइनस और ये एन जो है एन की जगह पे माइनस वन है, तो ये फार्मूला हम सेट किया यहाँ पे। अब इसके बाद माइनस है तो माइनस को हम बाहर कर लिए और बाकी सबको लिख दिए सेम टू सेम। इसके बाद यहाँ पे लॉग एम इंटू एन वाले सूत्र पे यहाँ पे लगाए, इसको इस फार्मूला को यहाँ पे फॉलो किए तो यहाँ पे मिल गया माइनस से तो माइनस, यहाँ पे मिल गया लॉग साइन थीटा और प्लस कॉस थीटा। तो यहाँ तक किसी को डाउट नहीं होनी चाहिए, आप नोट करते जाइए नोटबुक में। और फिर ये ब्रैकेट जो है इसको ओपन कर लिया, मतलब इसको मल्टीप्लाई कर लिया, तो यहाँ तक किसी को डाउट नहीं होनी चाहिए। फिर क्या करना, कुछ नहीं, बस यहाँ पे प्रॉपर्टी लगा देना, पी फोर वाले प्रॉपर्टी लगा देना, पी फोर वाला प्रॉपर्टी यहाँ पे लगा दिए तो यहाँ पे कॉस नब्बे डिग्री माइनस थीटा आप जानते हैं साइन थीटा, तो बस ये और ये सेम आ गए हैं तो ऐड हो गया, माइनस टू आ गए हैं, ठीक है। आप जानते हो माइनस टू, जैसे आप बताओ माइनस एक्स माइनस एक्स आप क्या लिखते हो, माइनस टू एक्स लिखते हो ना, तो इसी तरह ये माइनस टू जैसे यहाँ आया ना, तो इसी तरह यहाँ पे हमने किया बस। और इसकी आप वैल्यू जानते हो कि minus pi by two log two होते हैं सूत्र, तो यहाँ पे रख दिए और फिर इसको सॉल्व किया तो पाई लॉग टू, ये हमारा फाइनल आंसर हो गया। तो मैं उम्मीद करता हूँ दोस्तों कि आपको अच्छे से समझ आए होंगे। साथ ही आपको यहाँ पे एक, यहाँ पर आपको एक स्क्रीन पे क्वेश्चन आते होंगे, लॉग और इन्फिनाइट होंगे, जीरो टू इन्फिनाइट होंगे, और ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इसका लिंक यहाँ पे आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, या तो आप इस वीडियो को क्लिक करें और देख लेंगे, ठीक है। यहाँ पर आपको एक वीडियो शो हो रहे हैं तो आप इसको देख लीजिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आप इस, इसको भी देख लीजिए, इसी पर आधारित है, तो आप इसको देखिए। हम मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।